हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मशरूम मटर मसाला बनाने का ऐसा तरीका जिसे आप एक बार खाएंगे तो उसका टेस्ट कभी नहीं भूल पाएंगे और उसके बाद Restuarant में मशरूम खाना भूल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं recipe. यहाँ मैंने 400 ग्राम मशरूम लिए हैं। मशरूम को मैंने अच्छे से धुल के साफ कर लिया है। अब हम इसे ऐसे आधे आधे साइज में काट लेंगे क्योंकि मशरूम हमेशा बनने के बाद बहुत छोटे हो जाते हैं। ये मैंने देखिए सारे मशरूम काट लिए हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच मीट मसाला डाल देंगे। मीट मसाला से इस सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। फिर हम इसको ऐसे हिला के इसको मिक्स कर लेंगे। हाथ में मिक्स ना करें, ऐसे मिक्स करेंगे तो मसाला इवनली मशरूम के ऊपर कोट हो जाएगा। फिर हम इसे 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अब एक पैन में सरसों का तेल लें। इसमें थोड़ा सा जीरा और पतले स्लाइस में कटा हुआ दो प्याज डाल दें। साथ ही में दो हरी मिर्च को भी काट के डाल दें। फिर प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें। ये देखिए प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के उसे धीमी आंच में अच्छे से भून लेंगे। अदरक लहसुन भी हमारा भून चुका है। फिर इसमें एक टमाटर का प्यूरी डाल देंगे। मैंने थोड़ा मिक्सर में पानी डाल के उसे भी डाल दिया है। अब इसे हम 3-4 मिनट तक धीमी आंच में अच्छे से भून लेंगे। फिर इसमें थोड़ा सा हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर डाल के मसाला को तब तक भुनेंगे जब तक ऑयल रिलीज ना हो जाए। ये देखिए मैंने मसाले को कम से कम 4-5 मिनट तक भून चुकी हूँ। अब देखिए चारों तरफ से ऑयल रिलीज हो रहा है, मतलब मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब इस स्टेज पे एक बड़ी चम्मच फ्रेश दही को डाल देंगे। ध्यान रहे दही खट्टा नहीं होना चाहिए। दही को जब भी डालें गैस का फ्लेम लो रख के उसे लगातार चलाते रहना है, नहीं तो दही फटने का चांस रहता है। 2-3 मिनट इसे अच्छे से भूनने के बाद इसमें 8-10 हम किशमिश को डाल देंगे। किशमिश से इस ग्रेवी में एक मिठास आता है। अब हम इसमें 6-7 काजू लेके इसका पाउडर बना लेंगे। आप मिक्सर में भी पाउडर बना सकते हैं। फिर उस पाउडर को डाल के हमें 2-3 मिनट तक लगातार चलाते रहना है। काजू के पाउडर से हमारी ग्रेवी में Restuarant जैसा एक रिचनेस आएगा। मसाला अच्छे से यहाँ भून चुका है। फिर हम इसमें फ्रेश मटर और मशरूम को डाल के मसाले के साथ अच्छे से मिला लेंगे। साथ ही में हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अब हम इसे लो फ्लेम में 10 मिनट के लिए ढक लेंगे। 10 मिनट हो चुका है। ये देखिए मैंने पानी बिल्कुल नहीं डाला है, फिर भी मशरूम से कितना पानी निकला है। अगर आप चाहें तो इस स्टेज में पानी दे सकते हैं थोड़ा सा, मगर मैंने पानी का यूज़ नहीं किया है।
अब हम इसे थोड़ी देर तक चला के फिर से इसे 10 मिनट के लिए ढक लेंगे। 10 मिनट बाद ये देखिए रेडी हो चुका है हमारा मशरूम मटर मसाला। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल के गर्मा गर्म सर्व करें। recipe अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।